मिरिगा लभ कस्तूरी बन बन फिरत उदासी हो मोहे सुन सुन
आवत हाँसी।
पानी में मीन पियासी
हो मोहे सुन सुन आवत हाँसी।
जल बिच कमल कमल बिच कलियां तापर भंवर निवासी। जल बिच कमल कमल बिच कलियां तापर भंवर
निवासी।
सो मन बस तिर लोक भयो बस यति यति सन्यासी हो मोहे सुन सुन
आवत हाँसी।
पानी में मीन पियासी
हो मोहे सुन सुन आवत हाँसी।
जाको ध्यान धरे मुनि हरिहर मुनि जन रहत अटासी।
जाको ध्यान धरे मुनि हरिहर मुनि जन रहत अटासी।
सो तेरे घट माही विराजे परम पुरुष अविनाशी हो मोहे सुन सुन आवत पानी में मीन पियासी
हो मोहे सुन सुन आवत हाँसी।
है हाजिरी तो ही दूर दिखावे, दूर की बात निरासी। है हाजिरी तो ही दूर दिखावे, दूर की बात निरासी। कहे KABIR सुनो भाई साधु, गुरु बिन भरम न जासी हो मोए सुन सुन
आवत हाँसी। पानी में मीन पियासी हो मोहे, सुन सुन आवत हाँसी हो मोहे, सुन सुन आवत हाँसी हो मोहे, सुन सुन आवत हाँसी हो मोहे, सुन सुन आवत हाँसी।
बोल सतगुरुदेव की संत समाज
की जय।
जय की जय, जय की जय।
संत समाज।
त्रिदिवसीय सत्संग समारोह का आज दूसरा दिन और दूसरा दिन का दूसरा सत्र। कल तीसरा दिन होगा और मात्र एक सत्र बचेगा हमारे पास। इस ग्राम में काफी लंबे समय के बाद ऐसा संत सम्मेलन हुआ है, होने जा रहा है, जिसमें करीब करीब 70 से 80 साधु संत का आगमन हुआ है। सत्संग काफी समय से प्रारंभ हो चुका है, लेकिन पंडाल भी सुना है काफी देर से। जहाँ तक मेरी आवाज़ सुनाई दे रही हो, और आवाज़ भी सुनाई नहीं देगी क्योंकि जो बोल रहा हूँ यहीं तक सीमित है, बाहर तो लाउड स्पीकर लगा ही नहीं है। मैं एक निवेदन करना चाहूँगा, जो बर पेड़ के नीचे बैठे हैं उतनी गर्मी नहीं है अभी। जो दोपहर में तपती गर्मी थी वो समाप्त हो गई है, और यहाँ आप सामने आकर के बैठे तो बोलने वाले और सुनने वाले दोनों को आनंद आता है। आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग सामने आकर के बैठे और खुद जमीन में नहीं बैठ सकते तो कुर्सी पे ही बैठे, लेकिन आगे आकर के बैठे। सभी लोगों से निवेदन है, मैं समझूंगा मेरी बात सुन रहे होंगे तो आएंगे और नहीं सुन रहे होंगे तो नहीं आएंगे, क्योंकि गर्मी हो तो बैठना चाहिए पीछे, और उतनी गर्मी नहीं है। आप सामने आकर के देखिए, इधर भी छाया आ रहा है, इसलिए निवेदन है कि आगे आकर के बैठे। अभी सदगुरु KABIR का भजन सुन रहे थे, पानी में मीन प्यासी मोहि सुन सुन आवत हासी। हम सबकी दशा भी वही है।
कोई पानी में रह करके मछली प्यासी हो, वैसे हम भी तड़प रहे हैं आत्मज्ञान के बिना। जब तक आत्मज्ञान प्राप्त न हो और सदगुरु KABIR के विचारों, विचार में, सदगुरु KABIR के बीजक में आत्मज्ञान से भरा हुआ है। और यहाँ पर वही चर्चाएं इस मंच में सीधी और खड़ी बात वही बात कही जाती है जो आपके जीवन के उत्थान का कारण बने। यहाँ उन बातों को जोर नहीं दिया जाता है जिसमें कर्मकांड और पाखंड हो, बस उलुल जुलुल बातों में समाधान मिल जाए वो चीज़ नहीं है। यहाँ कर्मों की सुधार, जीवन की सुधार, कर्मों का निर-, जीवन का निर्माण कैसे किया जाए, उन्हीं बातों पर चर्चा होती है। यदि आपको सही ढंग से प्यास बुझाना है, अपनी मन के जलन, मन की तड़पन, मन की प्यास को शांत करना है, तो शांति मिल सकती है सत्संग से। हम चाहे कि थोड़े में समाधान मिल जाए तो थोड़े में समाधान होने वाला नहीं है। और KABIR विचारों में थोड़े में समाधान चुटकियां नहीं लेते हैं। एक लोटा जल सारे समस्याओं का हल ये KABIR विचार में नहीं मिलेगा आप लोगों को, ये तो सिर्फ पंडितों के विचार में मिलेगा, जहां सब बोल देते हैं। आप लोगों से पुनः निवेदन है कि सामने आकर के बैठे। आइए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए निवेदन है, KABIR PARAKH SANSTHAN pryagraj उत्तर प्रदेश param pujya gurudev जी के साथ आए संत श्री करमचंद साहेब जी से निवेदन है कि आप अपने विचारों से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करेंगे।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। हम ही अकेले बोलें का? आप लोग नहीं बोलेंगे जय? पीछे वाले से तो मतलब ही नहीं है, वो लोग दूसरे देश के हैं, दूसरे गांव के हैं, आगे वाले जाने। आ जाओ आप लोग भी आगे आ जाओ, अब ठंडा हो गया है, कुर्सी लेके आ जाओ जो नहीं बैठ सकते नीचे। पूजनीय साहेब जी, अर्चनीय वंदनीय संत समाज, सत्संग प्रेमी बंधुओं और माताओं, गुरुवर KABIR साहब का एक भजन है।
मेरे सदगुरु हैं रंगरेज, चुनर मेरी रंग डारी। स्याही रंग छुड़ाए के दियो मजीठा रंग, धोए से छूटे नाही दिन दिन होत सुरंग। भजन तो भजन गायकों से सुनेंगे। इन्हीं कुछ पंक्तियों पर हम आज मनन करें, गुरुवर KABIR क्या संदेश देते हैं भजन के माध्यम से। मेरे सतगुरु हैं रंगरेज, चुनर मोरी रंग डारी। हमारे सदगुरु गुरु रंगरेज हैं। किसके? हमारी मन रूपी चुनरी को रंगने वाले। किस रंग में रंगने वाले? ज्ञान रंग में रंगने के लिए, अध्यात्म के रंग में रंगने के लिए, सत्संग के रंग में रंगने के लिए। स्याही रंग छुड़ाए के। अब स्याही रंग क्या है? स्याही तो जानते ही हैं सब, काले कलर की होती, जहां लग जाए फिर छूटने का नाम नहीं। लेकिन गुरु का ज्ञान ऐसा होता है कि हमारे जीवन के जितने कलिमस हैं, जितने विकार हैं, विषय वासनाएं हैं, काम क्रोध लोभ मोह हैं, जो कालुष हैं, वो सदगुरु का ज्ञान और विचार जब मिलता है तो धुल जाता है। तो फिर कौन सा रंग चढ़ता है? दियो मजीठा रंग। मजीठा रंग पक्का रंग होता है कहते हैं। उस कलर में जब जीवन रंग जाता है, मन रंग जाता है, तो वो फिर उतरता नहीं है। किसी के धोने से वो उतरता नहीं है। कभी विपरीत परिस्थिति आ गई, कोई उल्टा सीधा कुछ कह दिया, तो उससे आदमी परेशान नहीं होता है, विचलित नहीं होता है। वो जितना उम्र बढ़ती जाती है, दिन बीतता जाता है, गुरु के ज्ञान में जीवन और रमता जाता है। इसीलिए गुरु और KABIR साहब कहते हैं, दिन दिन होत सुरंग। हम सबको गुरु से क्या मिला है, जरा विचार करें। आज क्या पाए हैं आज तक? बंधुओं, अगर सदगुरु का सानिध्य ना मिला होता तो आज हम कहाँ होते? किसी पत्थर की मूर्ति में नाक ढूंढ रहे होते, अगरबत्ती सुलगा रहे होते उसे, या किसी नदी में नहा रहे होते, या कहीं जल चढ़ा रहे होते।
किसी पाखंड में उलझे होते, किसी अंधविश्वास में उलझे होते। गुरु का ज्ञान ही है जो हमें वहां से खींच कर लाया है। कितने बड़े सौभाग्यशाली हैं हम लोग कि हमें कोई भ्रमित नहीं कर सकता है, कोई बहका नहीं सकता है, कोई धोखा नहीं दे सकता है। आज की दुनिया के लोग एक लोटा जल सारी समस्या का हल कहते हैं। सुने कि नहीं आप लोग? एक लोटा जल चढ़ा दो भगवान पर, शिव पर, सारी समस्या का हल हो जाएगा। आप सब, हम सब इस समस्या को, इस बात को क्या मानते हैं? नहीं मानते। लेकिन दुनिया आज सब लोटा लेके दौड़ रही है जल चढ़ाने के लिए, समस्या का हल ढूंढने के लिए। समस्या का हल एक लोटा जल से होगा? नहीं होगा। आदमी अगर पाप कर ले और सोचे कि एक लोटा जल से छूट जाएगा, भाई आप बात न करें साहब, इधर सुनिए, आप दोनों जन जाइए उधर बात करिए, हम लोग यहाँ कथा नहीं कह रहे हैं कि आप बात भी करते रहें और हम बोलते रहें, ऐसा नहीं हो सकता है। मैं कह रहा था कि आदमी भ्रम में पड़ा है और भ्रम के कारण वो इन सब बातों को मान लेता है। हाँ, पाप करके कोई क्या उससे मुक्त होने का क्या तरीका है? गलत बीज बो करके, किसी को दुख दे करके क्या एक लोटा जल डाल देगा तो उससे समाधान हो जाएगा? कौन सा ऐसा भगवान है जो आपको इस पाप से बचा लेगा? सारी समस्या का हल कह दिया गया। मैं आपको यहीं पर उदाहरण दूंगा अभी, आप विश्वास नहीं करेंगे कि ऐसा कहने वाले लोग कितना क्रूरता उनके अंदर भर जाती होगी। बताइए, एक 8 साल 10 साल की बच्ची है, उसको उसके साथ रेप हो जाता है, वो बच्ची आपकी है, ध्यान से सुनिए मैं क्या कह रहा हूं। एक 8 साल 10 साल की आपकी बेटी है, उसके साथ रेप हो जाता है। अब रेप करने वाला एक लोटा जल ले जा करके भगवान शिव पर या किसी भी गुरु के पास चढ़ा दे, या आपको ही भगवान मान के चढ़ा दे, क्या आप चाहेगा कोई भी दुनिया का ऐसा प्राणी होगा या आदमी होगा जो ये चाहेगा कि भगवान उसे क्षमा कर दे?
आप कोई इसमें से है जो क्षमा कर सकते हैं? आप सब, हम सबसे बहुत गलतियां होती हैं, लेकिन फिर भी क्या क्षमा करेंगे वैसे व्यक्ति को? आपके गांव देश की कोई बेटियों पर अगर कुदृष्टि कर दे तो आप उसे नहीं छोड़ेंगे, जूता चप्पल से ठोक के बराबर कर देंगे जितना हो सकेगा। लेकिन ऐसे ऐसे भगवान हिंदुस्तान में हम बैठा के रखे हैं कि एक लोटा जल समस्या का हल। सोचिए, बहुत सोचने वाली बात है ये। ये दुर्गुणों को, व्यभिचार को बढ़ावा देना है कि खत्म करना है? एक आदमी गलत करता है, चोरी करता है, मर्डर करता है और भगवान के पास जाकर के लोटा जल चढ़ा दे और क्षमा मांग ले, और भगवान क्षमा कर देते हैं मिनटों में। अब वो भगवान कैसे होंगे आप बताइए? वो जज कैसा होगा? आप लोग जज को कभी गाली देते ही नहीं जब गलत निर्णय दे देता है तो, ये जज घूस लिया होगा, ऐसा होता है ना। आपके गांव में सड़क बनती है, नाली बनती है, चार दिन में टूट जाती है, तो आप कहते हैं अरे ठेकेदार खा गया सब पैसा, दो बोरी सीमेंट डालना था, एक ही बोरी में काम चला दिया। होता है कि नहीं? उसको गुस्साते हैं, उसको गाली देते हैं, थोड़ी सी गलती कर देता है तो। लेकिन यहां किसी की बहू बेटी के साथ अन्याय हुआ, पाप हुआ, और उन सब का समाधान एक लोटा जल बताया जा रहा है। चार वेद छह शास्त्र में बात है केवल दो, क्या जानते हैं कोई? दुख देने दुख होत है और सुख देने सुख होए। वेद शास्त्र को भी हम एक किनारे कर देते हैं। कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, आप लोग तो रामायणी हैं, जानते होंगे आगे। और जो जस करे सो तस फल चाका। नहीं, ऐसा नहीं है आजकल। एक लोटा जल सभी समस्या का हल। रामायण गई किसी किनारे, वेद गया किसी किनारे। कुछ दिन पहले भगवान को दूध पिलाने की श्रृंखला चली थी। गणेश भगवान जी दूध पी रहे थे, आप लोग पता है, सब माताएं बहनें उनको ले जा रही थी दूध पिलाने। एक माता के यहां महात्मा रुके थे, पूछे कहां गई थी मालकी? कहे आज गणेश भगवान को दूध पिलाने गए थे। कहे वर्षों बाद वो दूध पिए हैं। कहे अच्छा कितना ले गई थी? कहे एक गिलास। कितना पिए? कहे दो चम्मच। कहे बस इतने में इतना लोटपोट हो रही हो। यहां एक एक हमारे यहां भगवान बैठे हैं, देखो सब दो दो किलो पीते हैं।
लेकिन जनता कहां मानती है? अपने अपने भगवान की परीक्षा करने का एक दिन आप दीजिए, आप खुद समझ जाएंगे आपके भगवान कैसे हैं। जिसको जिसको अपने भगवान पर विश्वास है, अपने कि वो हमारी रक्षा करते हैं, यही मानता है ना आदमी, हमारे दुखों से हमारी रक्षा करते हैं। हम उन पर जल चढ़ाएं, अगरबत्ती चढ़ाएं, उन पर या फूल पत्र चढ़ाएं तो वो हमारी रक्षा करते हैं। तो जिस भी भगवान पर आपको विश्वास हो, आप केवल दस हजार की उनकी मूर्ति बनवा करके कहीं खेत में रख दीजिए, वो अपनी रक्षा कर पाएंगे? चौराहे पर रख दी जाए कोई मूर्ति अगर सोने की बनवा के, तो क्या वो मूर्ति बचेगी आज? कितनों पीने वाले लोग उनको उठा ले जाएंगे और महीना भर पिएंगे बेच के, कि नहीं? एक मंदिर का पुजारी एक बार हम गए तो एक करोड़ की मूर्ति बनवाए थे, एक करोड़ की सोने की। तीन चार ताला खोला तब वो दिखाया हमको, कहा ये मूर्ति है, और कहा कि सारा सब कुछ हमारे घर का यही देखते हैं, इन्हीं से पूरा संसार चल रहा है और यही हमारे घर की सारी सुरक्षा करते हैं। मैं कहा एक दिन ये ताला मत लगाओ, बस पता लग जाएगा ये सुरक्षा करते हैं कि आप करते हैं। अगर भगवान हमारी सुरक्षा करते हैं तो मंदिरों में ताला क्यों? क्योंकि हमें पता है ये भगवान अपनी सुरक्षा नहीं कर सकते हैं। हम सब जानते कि नहीं जानते? ये भगवान अपनी सुरक्षा नहीं कर सकते हैं और इनके लिए लोग लड़ते हैं। भगवान का घर बनना चाहिए, भगवान का मंदिर बनना चाहिए। अभी अयोध्या में बना, अब द्वारिका के लिए चढ़ाई है, द्वारिका में बनना चाहिए। और उसके लिए अगर नहीं बनेगा तो हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, ऐसा कहने वाले कई महात्मा हुए, सीधा सरकार को धमकी दे रहे हैं। मतलब भगवान को हम बनाते, सीधी सी बात है। भगवान अपने आप में कुछ नहीं है, उनका घर हम बनवाएंगे तब वो वहां विराजेंगे। लेकिन बंधुओं, आदमी की आंख नहीं खुलती है। जो हम करते हैं वही पाते हैं। KABIR साहब तो कह ही दिए ना, बोए पेड़ बबूल का तो आम कहां से खाए। पूरी साखी कैसे साहब? KABIR कमाई आपनी निष्फल कबहू ना जाए, और बोवे पेड़ बबूल का आम कहां से खाए। जो बंधुओं हम कमा चुके हैं, गलत कर चुके हैं, वो खत्म हो जाएगा ऐसे। और गलती हम कहीं और किए हैं, दूसरे के घर में, किसी दूसरे के साथ, और क्षमा मांगते हैं दूसरे के घर में। अगर कोई चोर आपके यहां चोरी करे और आपके घर दूसरे दिन आए, सारा सामान वापस कर दे और आपसे क्षमा मांगे, कहे भैया क्षमा करना, आज से मैं चोरी छोड़ता हूं और दोबारा चोरी नहीं करूंगा किसी के घर में, तो शायद आप क्षमा कर देंगे। कर देंगे कि नहीं? हर आदमी कर देगा कि भाई चलो ये आज से चोरी छोड़ रहा है और हमारा सामान वापस भी कर रहा है। लेकिन चोर करता क्या है? चोरी तो आपके यहां किया और उसी में से 500 रुपए का लड्डू लिया और हनुमान जी को चढ़ा दिया। भगवान आपकी कृपा से कल बढ़िया दांव लगा, प्रसाद लाया हूं आपके लिए। अब भगवान भी खुश हो गए। कैसे भगवान है, ऐसे भगवान की आप पूजा करेंगे? इन सब पर आप विश्वास नहीं करेंगे, इसके बहकावे में नहीं आएंगे। KABIR साहब की बात दो दो चार के जमान समान सत्य है। आप गलत किए हैं तो उसका सजा भोगना पड़ेगा। आप किसी के यहां चोरी किए हैं तो आपको नाक रगड़ना पड़ेगा, माफी मांगनी पड़ेगी, झुकना पड़ेगा, तभी क्षमा हो सकता है। क्षमा का केवल यही तरीका है कि आप जिसके साथ गलत किए उसके पास जाइए, हिम्मत है, और वहां झुकिए और दो चार लात उसकी ओर से खाइए, तब वो क्षमा कर दे तो ठीक, नहीं तो जो सजा दे वो स्वीकारिए। यह है KABIR वाणी। और नहीं तो बस एक लोटा जल चढ़ा लीजिए, किसी मूर्ति किसी फोटो के सामने क्षमा मांग लीजिए। क्षमा नहीं होगा बंधु। और क्षमा होता तो सब तो जल चढ़ा ही रहे ना, और चढ़ा रहे और रो भी रहे। क्या उनका रोना बंद हो गया? उनकी समस्याओं का समाधान हो गया? समस्याएं और बढ़ जाती हैं। प्रकृति कभी क्षमा करने वाली नहीं है। आप गलत किए हैं तो गलत उसका आपको परिणाम मिलेगा। चाहे वेद शास्त्रों में पढ़ लें, चाहे छहों शास्त्रों में पढ़ लें, चाहे रामायण में पढ़ लें। अभी उदाहरण दिया ना, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस करे सो तस फल चाखा। जो जैसा किया है वो वैसा ही फल पाएगा। और हम सब पा भी रहे हैं बंधुओं, इससे भाग नहीं सकते, झेलना है इसको बस। अगर इससे बचना है तो उसके लिए संतजन एक ही तरीका बताते हैं, वो है नया बीज जो आप खेत में बोते हैं ना, वो नया बीज आप बदलिए। गलत बीज बोते हैं ना, बोवे पेड़ बबूल का तो आम कहां से खाए। बबूल बोया है तो कांटे मिल रहे हैं। आम अगर खाना है, सुख अगर उपजाना है अपने जीवन में, तो सुख के बीज बोना पड़ेगा। कहने का मतलब अच्छा कर्म करना पड़ेगा। तन, मन और वाणी, इन तीनों से ही कर्म होते हैं बंधुओं। इन्हीं तीनों को अगर आदमी सुधार लिया तो जीवन में दुख नहीं आएगा। अगर इन्हीं तीनों से किसी दूसरे प्राणी को पीड़ा देना बंद कर दे, बस। अच्छा बीज बोने का केवल एक ही तरीका है, मन, वाणी और कर्म, इन तीनों के द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को या प्राणी को पीड़ा ना हो, बस सारा भजन हो गया। सारा वेद शास्त्र, सारा धर्म शास्त्र, छहो शास्त्र सब इसी में है कि हमारे मन और वाणी और कर्म से किसी को दुख ना हो, किसी को पीड़ा ना हो। अगर किसी को पीड़ा पहुंची तो आप अपने लिए गलत बीज बो लिए। अब वो पीड़ा आपको ब्याज सहित मिलनी है। आप किसी को आज एक चाटा मारे, किसी को एक घंटा तक रुलाए, ऐसा कुछ कह दिए, पत्नी, बेटी, बाप या मां, किसी को भी कुछ ऐसा बोल दिए कि वो भोजन ही छोड़ दी, खाना ही बंद कर दी, कहने का मतलब दुख दिए किसी भी प्रकार से। अब ये दुख आपको ब्याज सहित मिलना है। जितना दिन बीतेगा उतना ही ज्यादा ब्याज बढ़ेगा। जानते हैं ना आप लोग ब्याज कैसे बढ़ता है? जितना ज्यादा दिन तक बैंक में पैसा रखो उतना ज्यादा ब्याज मिलता है। तो ये हमारे बीज भी ऐसे हैं, हमारे कर्म भी ऐसे हैं। जितना दिन बाद मिलेंगे लौट के, उतने ही बड़ी मात्रा में मिलेंगे, उतने ही ज्यादा मिलेंगे। और फिर हम कहेंगे हमने तो कभी इतना किसी को नहीं सताया था, कभी किसी का इतना अहित तो हमने नहीं किया था जो हमारे साथ हो रहा है आज। बंधुओं, ब्याज सहित मिलता है। इसलिए हमें सावधान होना है कि हमसे कर्म ही ना गलत होने पाए। बस अगर गलत कर्म नहीं होंगे तो गलत बीज नहीं बोया जाएगा और जीवन के जो हमारे पुराने बीज हैं वो एक दिन खत्म हो जाएंगे और फिर जीवन में सुख ही सुख रहेगा। और सदगुरु संत यही बीज बोने की राय देते हैं, अपने कर्मों को सुधारने की राय देते हैं, मन को, वाणी को रंगते हैं ज्ञान रंग में। ऐसा तभी होगा जब हम उनके विचारों को उनकी बातों को ध्यान से सुनेंगे और उस पर चलने का प्रयास करेंगे। यही है सदगुरु का हमारे मन को रंगना। वही बात गुरुवर KABIR साहब कहते हैं, सतगुरु हैं रंगरेज, चुनर मोरी रंग डारी। ज्ञान रंग में, अध्यात्म रंग में हमारे जीवन को रंग के सराबोर कर दिया। हमारे जीवन से जितने दुर्गुण थे, जितनी कलिमस था, जितने बुरी आदतें थीं, जितने दुर्गुण थे, सबको छुड़ा दिया, सबको हटा दिया। और दियो मजीठा रंग, स्याही रंग छुड़ाए के दियो मजीठा रंग। और इस रंग में जब आदमी रम जाता है, इसका जब आनंद पा जाता है ना, तो फिर धोए से फिर छूटे नहीं। संसार के डुप्लीकेट माल बेचने वाले अगर उसे धोना चाहें, अगर आप लोगों को KABIR का सच्चा ज्ञान मिला है, सदगुरु का सच्चा ज्ञान मिला है, और आपको कोई बताए कि गंगा नहा लो मुक्ति मिल जाएगी, एक लोटा जल चढ़ा लो मुक्ति मिल जाएगी, सारे दुख दूर हो जाएंगे, एक लोटा जल सारी समस्या का हल है, आप पर यह रंग चढ़ने वाला नहीं है बंधुओं। क्यों नहीं चढ़ेगा? क्योंकि आपके ऊपर पहले से ही सदगुरु ने मजीठा रंग चढ़ा दिया है, ज्ञान का रंग चढ़ा दिया है, अध्यात्म का रंग चढ़ा दिया है। और वो क्या होगा? दिन दिन होत सुरंग। बंधुओं, हम सबको जरूरत है कि हम इस विचार में, इस ज्ञान में अपने जीवन को रंगें और ये संत समाज हमारे मन को, हमारे जीवन को रंगने के लिए दूर दूर से इस गांव में पधारे हैं। तो इस अवसर को हम खोएं ना और सत्संग में अधिक से अधिक संख्या में पहुंचकर इससे लाभ लें। आप लोगों के समक्ष गुरुवर KABIR की ये पंक्ति कि सदगुरु हैं रंगरेज, चुनर मोरी रंग डारी, स्याही रंग छुड़ाए के दियो मजीठा रंग, धोए से छूटे नाही दिन दिन होत सुरंग। कुछ देर बोलना, कुछ देर बातें कही, बस इतना ही कहकर मैं अपनी बात को यहीं पर विराम देता हूं। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
सदगुरुदेव की जय। SADGURU ABHILASH SAHEB की जय। बहुत बहुत धन्यवाद। अभी हम लोग KABIR साहब के पद के आधार पर बहुत सुंदर विचार सुन रहे थे। हम लोग pryagraj में कैंप लगाते हैं, शिविर लगाते हैं, इसी भ्रम को तोड़ने के लिए है।
गंगा में नहा नहाने मात्र से किसी की मुक्ति होने वाली नहीं है। हाँ, KABIR विचार से तो हम लोग बोलते ही हैं। अब मैं माघ मेला में प्र-, प्रत्येक वर्ष रहना होता है, तो कई कैंपों में सुनता हूँ कि जब उनके कैंप में श्रोता नहीं आते हैं तब ये कहेंगे गंगा नहाने मात्र से तुम्हारी मुक्ति होने वाली नहीं है, इस ज्ञान गंगा में नहाने से तुम्हारी मुक्ति होगी। कैंप में ऐसी बात भी सुनने को मिलती है। तो पहले लोगों को भावुक बनाया जाता है, फिर धीरे-धीरे लोगों को ज्ञान की ओर उसको ले जाते हैं। आइए हम और विचार सुनते हैं। आ, हमारे साथी संत श्री देवेंद्र साहब विराजमान हैं। आपसे निवेदन है कि आप 15 मिनट हम लोगों को दे करके लाभान्वित करें। स-, स-, संत श्री देवेंद्र साहब, KABIR आश्रम करही बदर, अरे सब चीर, चीर परिचित हैं।
भैया कोई व्यवस्थापक लोग, बच्चे लोग पीछे हल्ला करना थोड़ा सा देख लेते, कोई भी हो। <clears throat> बोलो सदगुरु KABIR साहेब की। थोड़ा सब लोग मिल के हाथ उठा के दिल से और भाव से, माता जी लोग भी थोड़ा पता चले गांव वालों को कि चालू हो गया है और pryagraj से हमारे संत पधार गए, हम लोग गांव में नहीं पहुंच पाए हैं। तो एक बार थोड़ा सा भाव से और दिल से बोलो सदगुरु KABIR साहेब की संत समाज की भक्त समाज की
जय, जय, जय।
मंच पर विराजमान परम पूज्य गुरुजन, साध्वी समाज और भक्त तथा सज्जनों, बहुत साल बाद इस जगन्नाथपुर ग्राम में संतों का ये बड़ा आयोजन हो रहा है। और कल का विशेष कार्यक्रम था पूज्य साहेब जी के माता जी का जन्मदिन, और भी कई कार्य उसका जुड़े हुए थे। असली मातृवंदन तो अब हुआ है। महतारी वंदन योजना जो हमारे मोदी जी चला रहे हैं, ये असली महतारी वंदन तो अब हो रहा है। ऐसा घर घर होना चाहिए। माँ बाप ने जो हमारे हम लोग की परवरिश की, उसके बदले में हम लोग क्या देते हैं।
बच्चे दो तीन पढ़ करके आए घर भर के, तो संत ने पूछा कि अच्छा बच्चों बताओ तुम्हारी स्कूल की फीस कौन देते हैं? बच्चे ने सरलता से कहा पिताजी देते हैं। और कपड़े लत्ते कौन लेते हैं? क्या मम्मी लेती है। और भोजन पानी टिफिन कौन देते हैं? क्या मम्मी देती है। और बाकी व्यवस्था कौन करते हैं? तो मम्मी पापा देते हैं। तो संत ने पूछा उस बच्चे से, अच्छा बच्चों बताओ तुम स्कूल की फीस, पढ़ाई लिखाई और सब व्यवस्था मम्मी पापा करते हैं, उसके बदले तुम मम्मी पापा को क्या देते हो? उसके बदले में अपने मम्मी पापा को क्या देते हो? अब बच्चे चुप। हम लोग से कोई पूछे आप लोग क्या देते हैं तो क्या बता पाएंगे हम लोग? अब अंदर में तो चल रहा होगा कि हाँ ऐसा करना चाहिए, लेकिन वो हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। माता पिता को और कुछ नहीं चाहिए, क्या चाहिए? एक आदर भाव उनको दे दीजिए बस। यही नहीं दे मिलता है। ये फास्ट युग हो गया है, जैसे गाड़ियों में फास्टैग लगने लगा है। वो जाइए नाका में तो आपको रुकना नहीं पड़ेगा, टोल टैक्स में रुकना नहीं पड़ेगा। क्या लगा है साहब? फास्टैग लगा है ना। अब पहले घंटा आधा घंटा खड़े रहते, तब धीरे धीरे पैसा दे करके निकलते थे। तो फास्टैग हो गया है। हम लोग भी फास्टैग के ज़माने में हैं, लेकिन फास्टैग चाहे जितना हो जाए, अपने माता पिता का सम्मान जो देगा उसका वजन कभी कम नहीं होगा। वजन करने का मतलब शरीर का वजन नहीं, उसका जो एक कहना चाहिए कि आत्मभाव, उसके अंदर जो झुकने का भाव है, उसके अंदर जो विनम्रता का भाव है, वही आदमी को वजनदार बनाता है। तो जो अपने माता पिता का सम्मान करते हैं, बड़े बुजुर्गों का सम्मान करते हैं, संतों गुरुजनों का सम्मान करते हैं, वो सदैव उसका सम्मान बना रहता है। जो सम्मान देता है सम्मान पाता है, और जो धोखा देता है वो धोखा खाता है। एक संत कहा करते हैं कि शक्कर देने वाला शक्कर पाता है और टक्कर देने वाला टक्कर पाता है, और मक्कर देने वाला, मक्कर का मतलब धोखा, जो मक्कर देगा उलट करके क्या मिलेगा? धोखा पाएगा, आज नहीं तो कल पाएगा। तो ये किसी को ना दे, क्योंकि KABIR साहब का जो कर्म सिद्धांत बड़ा अद्भुत है कि जैसा बोओगे वैसा काटने को मिलेगा। सम्मान दोगे तो सम्मान पाओगे, और उसको अगर पीड़ित करोगे तो वो भले पीड़ा न देगा, लेकिन प्रकृति उसको पीड़ा देगी। प्रकृति में क्षमा नाम की कोई चीज नहीं है। ये KABIR साहब के और PARAKh सिद्धांत के संतों की अनोखी पहचान है। वो नहीं कहते कि कोई बात नहीं, पाप हो गया बेटा तो एक किलो लड्डू ले जाओ, हनुमान जी को चढ़ा दो और तुम, तुम्हारा पाप दूर हो जाएगा। ऐसा कोई पारखी संत नहीं कहेगा।
वो कहेगा कि भैया जिसके प्रति गलती हो जाकर के उससे क्षमा मांगो और फिर से गलती न दोहराने का भाव रखो, संकल्प रखो, तो क्षमा हो जाएगा। ये संतों की विशेष, ये कठिन लगता तो है, है कठिन भी, लेकिन सस्ता रोए, आप लोग क्या कहते हैं, सस्ता रोए बार बार और महंगा रोए एक बार। एक ही बार महंगा वाला काम करो, गलती करो ही मत, फिर न देवी मनाओ, न देवता मनाओ, न भवानी मनाओ, कोई जरूरत नहीं है। किसी को देवी देवता भवानी नारियल चढ़ाओ कि अगरबत्ती चढ़ाओ कि धूप दिखाओ, ऐसा कोई जरूरत नहीं है। बस मन की तरंग मार लो, बस हो गया भजन, आदत बुरी सुधार लो, बस हो गया भजन। अपने आप को सुधारना है। एक संत थे, बहुत अच्छे संत थे, तो उनसे किसी ने पूछा कि महाराज जी आप इतने अच्छे संत हैं, साधना में जीवन आपका है, आपके गुरु कौन है, आपके गुरु कौन है? तो क्या बेटा बताऊं? हाँ हाँ गुरु जी बताइए, आपके गुरु जरूर बहुत ऊंचे संत होंगे। तो उन्होंने कहा कि बेटा मेरे गुरु हैं जो दुनिया में जितने मूर्ख लोग हैं वही मेरे गुरु हैं। पूछने वाले ने कहा है तो महाराज जी ऐसा तो नहीं हो सकता है कि भला मूर्ख आपका गुरु होगा। कहे नहीं बेटा सच मानो, मूर्ख जितने मूर्ख हैं वही मेरे गुरु हैं। कहे कैसे गुरु जी, मैं समझ नहीं पाता हूं। तो उन्होंने कहा कि जो मूर्ख लोग जो गलती करते हैं ना, तो उससे मैं सीख लेता हूं कि ऐसी गलती नहीं करूंगा, क्योंकि गलती करते तो उसके बदले में उसका फल पाते हैं, तो मैं जान लेता हूं कि ऐसी गलती नहीं करना चाहिए। तो जो मूर्ख लोग करते हैं वैसी गलती मैं नहीं करता हूं। तो जितने भी मूर्ख लोग हैं वही मेरे असली गुरु हैं। संसार से हम सीखना चाहें तो कितना सीख हम ले सकते हैं। हमारी कमजोरी है जो हम लोग सीख नहीं पाते हैं, जानते तो हैं, जान करके उस पर चल नहीं पाते हैं। अगर चलने लगे तो समझ लीजिए कि हमारे कल्याण में, शांति में बहुत ज़्यादा नहीं झमेला है, बड़ा सरल है। KABIR साहब ने इसीलिए तो कहा है, पानी में मीन पियासी मैं सुन सुन आवे हासी। नजदीक तो है हाजिर तो ये दूर बतावे, दूर की बात निरासी, पानी में मीन पियासी मैं सुन सुन आवे हासी। बड़ा कितना नजदीक है। पानी में मछली रहती है और पानी का है कि मुझको पानी पिलाओ, हम लोग कहेंगे ये मूर्ख है, मछली पानी में रहती पानी मांगती है। तो सदगुरु KABIR साहब ने मछली को उपदेश नहीं किया। वो मछली हम लोग हैं जो पानी में रहते हैं, शांति में रहते हैं, लेकिन शांति की खबरें नहीं है। कहे मुझको शांति दे दो, मुझको सुख दे दो, तो कहीं बाहर से थोड़े मिलने वाला है। शांति के सुख हमको मिल जाएगा, हमारे भीतर है, उसको पहचान नहीं पाते हैं। सदगुरु संतजन सदगुरु कबीर साहब यही तो बारंबार बताते हैं, मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, नजदीक में है। भटकाने वाले लोग मिलेंगे तो कहेंगे कि यहाँ नहीं मिलेगा भगवान, कहाँ मिलेगा? काशी जाइए, बद्रीनाथ जाइए तो वहां पर भगवान मिलेगा। दूर बताएंगे तो आदमी दूर जाता है। और देखो सावन के मेले में तो भोले बाबा के यहाँ सब लोग जाते हैं जल चढ़ाने के लिए। जल चढ़ाने को कांवर में जल लेकर के, अब बड़ी परंपरा <coughs> चल गई है छत्तीसगढ़ में भी और और जगह। तो छत्तीसगढ़ बड़े सरलता वाला प्रांत है, तो यहाँ दूसरों के देखा देखी करने में भी बड़ी सरलता है। उधर दिल्ली इत्यादि क्षेत्रों में तो कांवड़ कांवड़ चलता है। कांवड़ का मतलब कांवड़, वो पानी थोड़ा सा एक एक लोटा दोनों तरफ लटका लेंगे और अपने गंतव्य जहाँ पहुँचना होता तय कर लेते यहाँ पर पहुँचना है, तो गंगा जल भरेंगे, कहीं से अपना जल भरेंगे और वहाँ तक पहुँचाते हैं। कहाँ पहुँचाएंगे? जहाँ अपनी मान्यता होती है। कोई हरिद्वार के नज़दीक वाला तो हरिद्वार पहुँचाते हैं, कोई बाबा बैद्यनाथ धाम पहुँचाते हैं। कह बड़े रौब से कहते हैं कि साहब मैं हर साल जाता हूँ बाबा बैजनाथ धाम और वहाँ पर जल चढ़ाता हूँ। तो दूर की बात बताओ तो बड़ा लगता है कि हाँ चल करके मिलेगा, और कहो अरे कहीं बाहर कहाँ जाओगे, तुम्हारे पास में ही है, तो समझ में बात नहीं आती। अरे इतना नजदीक कैसे होगा? यही कहो यही जगन्नाथपुर में है, तो वह कोई विश्वास नहीं करेगा। अयोध्या में बता दो, बैजनाथ में बता दो और pryagraj में बता दो, तो वहाँ दूर दूर जा करके वहाँ पाना चाहते हैं। कबीर साहब इसीलिए कहते हैं, है हाजिर ते दूर बतावे। ये दूर बताने वालों की बड़ी भीड़ है। ये बिरले बिरले संत हैं जो दूर से लौटा करके अपनी तरफ लौटाते हैं और कहते हैं कि देखो बाहर मत भटको, जितना बाहर का भटकाव है हमको सुख और शांति नहीं देगा, वो भटकना है। दौड़त दौड़त दौड़िया जहां तक मन की दौड़, और दौड़ थका मन थिर भया वस्तु ठौर की ठौर। एक भक्त ने कहा कि महाराज जी कोई अच्छा गुरु हमको बता दीजिए और उससे हमको शांति मिल जाए, कल्याण मिल जाएगा। उन्होंने कहा कि बेटा तुम्हारे आसपास सभी गुरु ही तो हैं, तुम सीखना चाहो तो। नहीं महाराज बता दिए। अच्छा आपके गुरु कौन है आप बता दीजिए। आप कहते हैं किसी को भी गुरु बना लो, अच्छा अच्छी बात बताएंगे, बोध देंगे। तो संत ने कहा कि सच बताऊं? कहे हाँ सच बताइए, जो हमको भी ऐसा बोध मिले। कहे कि मेरा गुरु एक चोर है, मेरा गुरु एक चोर चोर है। तो वो पूछने वाले ने कहा कि महाराज आप भी मजाक करते हैं संत होकर के, कहीं भला चोर गुरु हो सकता है? अरे कहे मेरी बात मानो, मैं सच बताता हूँ, चोर ही मेरा गुरु है। कहे कैसे चोर आपका गुरु है?
कहा कि एक बार मैं यात्रा करते करते, रम्मत करते करते एक जगह जाना था तो रात हो गई, एक गांव में पहुंचा तो किसके यहाँ टिकूं, किसके यहाँ रुकूं, भोजन पानी कहाँ मिले। तो पूछते पूछते के घर में मैं गया तो रात के 8-9 बज रहे थे, बरसात का दिन था, पानी भी गिर रहा था। तो उसके घर में रुका तो घर वाले ने स्वागत सत्कार किया और उठाया बैठाया। तो उनसे कहा कि भाई रात में रुकना चाहता हूँ और पानी गिर रहा है, मेरे को आगे जाना है। कहे महाराज जी कोई बात नहीं है, रुक जाइए। और उनको भोजन पानी की व्यवस्था की, भोजन खा पी करके उनको आसन दिए कमरे में। तो जब बैठे तो भैया पूछे घर वाले से कि भैया आप क्या काम करते हैं, कुछ बातचीत हुई तो, तो अब बड़ा संकोच में हो गया वो बताने वाला। तो कहा कि महाराज जी आप संत हैं और आपसे क्या छुपाना, और मेरा धंधा चोरी का है, मैं चोरी करता हूं, अब मेरा टाइम हो गया है, अब मैं अपने धंधे में जा रहा हूं। अरे तो उन्होंने कहा कि चोरी का धंधा आपका है, अब रात के 10 बज रहा है, उसको क्या समझाएं कि चोरी नहीं करना चाहिए, ये ठीक नहीं है। संत ने कहा अच्छा जाओ भाई अपने धंधे में, जब 10-11 बजे आए हो। तो संत को आसन, संत सो गए और वो चोर अपने धंधे में गया। सुबह सुबह लौट करके आया और तब तक संत उठ करके स्नान ध्यान करके पूजा में ध्यान में बैठे थे। तो आकर के दूर से प्रणाम किया और रात भर मेहनत किया था तो उस निंदा था तो वो प्रणाम भर करके चला गया, अपना सोया। और कितना देर तक सोया, कब उठा कब क्या, वही सब। रात में फिर जब जाने का मौका हुआ, कहे गुरुजी अब धंधे में जा रहा हूँ, आशीर्वाद दीजिए। संत ने कहा अच्छा देखो कल धंधे में कुछ बातचीत नहीं, अब फिर कहता अब धंधे में जा रहा हूँ। गुरु ने कहा, पूछा उनसे, अच्छा तो कल गए थे धंधे में, सफलता मिली कि नहीं, सफलता मिली कि नहीं? तो चोर ने कहा कि महाराज जी कल तो सफलता नहीं मिली, आज सफलता जरूर मिलेगी। कल सफलता नहीं मिली, आज जरूर मिलेगी। अब वो चले गए। फिर सुबह सुबह वो लौट करके आए, संत बैठे थे ध्यान में, प्रणाम करके चला गया और रात में फिर पहुंचा। कहे गुरुजी धंधे में जा रहा हूँ। तो कहे बेटा अच्छा गए थे कल, तो कल सफलता मिली ना? कहे गुरुजी सफलता नहीं मिली, आज सफलता जरूर मिलेगी। संत ने लिखा ऐसा करते करते मैं, मैं एक महीना उसके घर रह गया, लेकिन संत यही कहते रहे कि आज सफलता नहीं मिली, कल सफलता जरूर मिलेगी, ऐसा कहते रहे। संत को जाने का टाइम हो गया और उन्होंने हृदय में विचार किया कि देखो एक चोर को अपने भौतिक लाभ में सफलता नहीं मिलती है तो भी वो लगा रहता है, आज सफलता नहीं मिली कल सफलता जरूर मिलेगी, इतनी उसकी लगन है। और मैं साधक होकर के, संत होकर के गुरु पूजा में बैठता हूँ, ध्यान में बैठता हूँ, ईश्वर भजन में बैठता हूँ, लेकिन मन मेरा डगमगा जाता है, मन मेरा स्थिर नहीं होता है, भगवान मुझको प्राप्ति नहीं होती है और मैं घबरा जाता हूँ कि कब मिलेगा भगवान, कब मिलेगा भगवान, कब मुझको शांति मिलेगी। तो मैंने विचार कर किया कि वो धैर्य नहीं खोना चाहिए। धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा रित आवे फल होए। तो मेरा असली गुरु तो चोर ही है। चोर से मैंने शिक्षा ली कि देखो चोर जैसे अपना धैर्य नहीं छोड़ता है वैसे मैं अपना धैर्य नहीं छोड़ूंगा। और कहते हैं संत धीरे धीरे अपनी मंजिल पर पहुंच गया। तो धैर्य न छोड़े सतपथ की तरफ, तो वो हमारा वही गुरु हो सकता है। हम लोग अच्छे गुरु की तलाश में, कोई अच्छा गुरु मिल जाएगा, अच्छा गुरु मिल जाएगा। अरे अपना भावना होगी तो सब अच्छे ही हैं, लेकिन भावना हमारी गड़बड़ होगी तो सब जगह गड़बड़ी ही देखा करते हैं। तो गड़बड़ी न देख करके अच्छा ही देखें और उसमें प्रेम भाव बना रहे, लगन बना रहे। तो प्रेम भाव जहाँ होगा वहां पर फिर तुलनात्मक भाव नहीं होगा। एक आदमी था, रास्ते में जा रहा था और जाते जाते एक दूध बेचने वाली एक महिला थी, युवती, उसके पास गया डब्बा लेकर के और डब्बा दिया। तो उस महिला ने पूरा डब्बा में दूध भर दिया, नापा भी नहीं, तौला भी नहीं, बस डब्बा पूरा भर दिया। और एक संत सामने बैठे थे और वो देख रहे थे कि एक नवयुवक आया और नव-, नवयुवती बैठी है दूध बेचने वाली, तो उसके सामने डब्बा दिया, पूरा डिब्बा भर दिया, नापा भी नहीं, तौला, पैसा भी नहीं लिया। तो संत दे बैठ रहे थे, अच्छा ये कैसे है भाई, बिना पैसे के देते हैं क्या? एक दूसरा आदमी आया, कहे भैया भैया सुनो सुनो, वो जो बैठी दूध देने वाली बेचने वाली, वो एक आदमी आया, युवक आया, उसको दूध दे दिया, पैसा भी नहीं लिया, तौला भी नहीं कितना दिया, मान लो उधारी में खाता में चलता हो तो। अरे कहे महाराज आप नहीं जानते हैं, वो जो युवक है ना उस युवती का प्रेमी है, उस युवती का प्रेमी है। तो प्रेमी के लिए नापने तौलने की जरूरत नहीं, एक लीटर दें कि दो, दो लीटर दें, कितना दें, पूरा दे दो, इतना भाव रहता है। तो संत ने विचार किया कि देखो उसका भौतिक प्रेम है और अपने प्रेमी के लिए वो बिन तौले वो दे देना चाहती है, समय नहीं देखती है, कितना लीटर नहीं नापती है। और मैं ऐसा साधक हूँ, भगवान का प्रेमी हूँ, भगवान का भजन करता हूँ, तो मैं माला फेरता हूँ, ऐसा गिनता हूँ कि एक सौ आठ हो गया तो एक लाख जाप हो गया तो एक हजार आठ हो गया, और फिर नोट करता हूँ कि आज मैंने इतना जाप किया। भगवान के लिए मैं जाप करता हूँ तो गिनती लगाता हूँ।
अगर सच्चा प्रेमी होगा भगवान का तो उसमें गिनती लगाने का क्या जरूरत है, करते जाओ करते जाओ करते जाओ, तब सफलता मिलेगी। तो ये हमारे असली गुरु हैं जो हमको पहचान कराते हैं, और जो अस-, हमारी पहचान हो जाती है तब लगता है कि अरे जो काम मैं बहुत दिन से ढूंढ रहा था कि बड़ा कठिन है, कठिन, बड़ा सरल हो गया। काम तो सरल है, न समझने के कारण से वो कठिन हो जाता है। ये संत जन गुरुजन हम सबको सरलता का मार्ग बताते हैं, सहज ध्यान का मार्ग बताते हैं और जल्दी से बोध वाला बात बताते हैं। बोध हो जाए तो आदमी भटकता नहीं है। बिना बोध के, अभी हमारे संत कितना बढ़िया बता रहे थे, बिना बोध के जल चढ़ाते रहो। चढ़ाना है जल तो चढ़ाओ जल, किसी प्यासे को चढ़ा दो। किसी एक नाथ जी महाराज जा रहे थे गंगा जल चढ़ाने के लिए, तो घड़ा में पानी लिए थे, चढ़ाएंगे तो देखा कि बीच में एक गधा जो है एकदम प्यास के मारे तड़फड़ा रहा था और लोग अपना घड़ा ले लेके जा रहे थे। इन्होंने अपना पानी उस गधे को पिला दिया और पिला दिया तो लोगों ने कहा अरे एक नाथ तुम क्या किए, या गधे को पानी तुम पिला दिए, गए थे, जा रहे थे भगवान को जल चढ़ाने के लिए। कहे कि मुझको ऐसा लगा तो मैंने यहाँ मेरा भगवान यही मिल गया, और वापस लौट गए। तो कहते हैं कि असली, असली जल तो उन्होंने ही चढ़ाया, असली जल भगवान तक उन्हीं का पहुंचा, बाकी तो केवल फॉर्मेलिटी है। ऐसे हमको बोध हो जाएगा तो हम कहीं भटकेंगे नहीं। इसी भटकाव को दूर करने के लिए ये पारखी संत जन हमको बोध कराते हैं और बोध पक्का हो जाए सभी प्रकार की भ्रांतियां दूर हो जाएंगी। देखो समाज में बड़ी-बड़ी भ्रांतियां चलती है, ऐसा नहीं कि दूसरे लोग भ्रांति, हम लोग भी भ्रांति बहुत करते हैं। इन भ्रांतियों को दूर करने वाले हमारे संत ही होते हैं। इसलिए भ्रांति विहीन जीवन जी करके हम शांति पद की प्राप्ति कर सकते हैं। मेरा समय पूरा हो गया और मैं अपनी बात को यहीं पर विराम देता हूँ। बोलो सदगुरु कबीर साहेब की, संत समाज की
जय जय। अभी हम लोग हमारे साथी आदरणीय संत श्री देवेंद्र साहब से सुन रहे थे, जीवन में अगर सच्चे गुरु मिल जाते हैं तो मन की भ्रांतियां अपने आप मिट जाती हैं। अब हम लोगों को सदगुरु KABIR मिले हुए हैं। सदगुरु कबीर साहब की विचारधारा में चलने वाले महान SADGURU ABHILASH SAHEB मिले।
ऐसे महान सदगुरु हम सबको मिले हुए हैं, उसके बाद भी हमारी भ्रांति न जाए, हमारे मन से भ्रम न जाए, अंधविश्वास न जाए, ये अपनी कमजोरी है। आज हम लोग 21वीं सदी में चल रहे हैं, विज्ञान युग में चल रहे हैं। मैं आज हम लोग विज्ञान युग में चल रहे हैं, शिक्षा के युग में चल रहे हैं। अच्छे कहे जाने, पढ़े, पढ़े लिखे कहे जाने वाले जो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं, कॉलेज में लेक्चरार है, विज्ञान पढ़ाते हैं, जब कॉल-, कॉलेज से आएंगे, गांव में आएंगे, तब कहेंगे पता नहीं है भगवान काहे नाखुश हो रहे हैं, पानी नहीं गिरा रहा है। विद्यालय में विज्ञान दिखता है, वहाँ कारण कारज की व्यवस्था दिखती है। जब अपने जगह में आते हैं, गांव में आते हैं, शहर में आते हैं, अपने निवास में आते हैं, तब ऊपर वाले की ओर उनका इशारा होता है। तो आज हम लोगों को KABIR साहब जैसे महान सदगुरु मिले हुए हैं, तार्किक वैज्ञानिक ढंग से समझाने वाले मिले हैं। हमारे अंदर से भ्रम, अंधविश्वास, चमत्कार उड़ना चाहिए। पूज्यवर श्री साहेब जी आने वाले हैं, फिर भी कुछ समय है। मैं निवेदन करता हूँ, KABIR आश्रम, KABIR ब्रह्मचारिणी आश्रम धर्मपुरी सुश्री साध्वी विजया साहब, आपसे निवेदन है कि आप पूज्यवर साहब जी के आते तक विचार आप हम लोगों को दें। बोलिए सदगुरुदेव की जय।